मश्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके चैनल महाली बिल्डर्स में विवेक वर्मा आपके एलिया जलाए हैं 165 गज की बहुत ही शांदार कोठी जिसका फ्रंट एलिवेशन आप देख सकते हैं इस सेक्टर की हम बात करें तो सेक्टर 155 सनी इंकलेव में हम खड़े हैं अभी आसपास प्रॉपर रिहाइश है दोस्तों यह आप देख सकते हैं यह एलिवेशन है इसका फ्रंट 27 फुट का इसका मथ्था है दोस्तों काफी स्पेशियस 4 बीच के कोठी है 165 गज की आप देख सकते हैं पकी सड़के यहाँ पर बनी हुई है दोस्तों प्रॉपर रिहाइश है असपास यहाँ आपकी गाड़ी पाक हो सकती है एक अब हम अंदर चलते हैं देख सकते हैं फ्रेंट पर टाइलिल लगी हुई है यह गेट आप देख सकते हैं पर शीट्स लगी हुई है दोस्तों कि यह देख यह अंदर आ अगर हैं यहां पर लगा हुआ है काफी सिर्ण Baka do si a उसके वह सामने अपर आप अपने अन् ञाटों इंविंटस रख सकते प्रॉपर वाल-to-wal टाइल्ज लगी हुई है इसमें दोस्तों अंदर गुषते ही राइट पे एक डिजाइड बना हुआ है इसमें आप अपनी सीनरी लगा सकते हैं या इसमें waterfall चला सकते हैं कुछ भी लगा सकते हैं यह देखिए, प्रॉपर टाइलिंग है, एट फीट के स्टैंडर डोर हैं, दोस्तों, डबल जाली का दर्वाजा है, यह स्टेर्ज हैं, जो फर्स्ट फ्लोर पे जाती हैं, सेकेंड फ्लोर आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, अम हम आगे है, ट्राइंग रूम में दोस्तों, यह देखिए, एट फीट के स्टैंडड डोर इसमें, फॉल सीलिंग, आप देख सकते हैं, कंप्लीटेड है, द्राइंग रूम के अंदर, काफी स्पेशियस द्राइंग रूम है दोस्तों, वॉल पेपर लगा हुआ है यह आपकी L.C.F. में किचन आगी दोस्तों एंट्रेंस किचन यह M.D.F. की जाली आप देख सकते हैं पार्टिशन दिया हुआ है L.C.F. में किचन है मेरून एंट वाइट का कॉमिनेशन दिया है जो बहुत ही शांदर लुक दे रहा है किचन को दोस्तों यह आप देख सकते हैं काफी स्पेशियस किचन है यहाँ पे आपका रेफ्रिजेटर आ जाता है दोस्तों बड़े से बड़ा रेफ्रिजेटर आप यहां लगा सकते हैं चिबनी का पॉइंट दिया हुआ है आरो का पॉइंट दिया हुआ है हेवी सेंग्स लगे हुए है इसमें यह रेखिए वाल पेपर यह एलेडी पैनल आ गया दोस्तों आपका एल शेप, यू शेप, कोई भी सोफा यहां लगा सकते हैं यह देखिए, पूरा लुकिस का, रोइंग रूम का सामने एलेडी पैनल दिया हुआ है बड़ी से बड़ी एलेडी आपकी यहां पर आ जाती है दोस्तों सिक्सीटर डाइनिंग टेबल यहां पर आ जाएगा आपका दोस्तों अगर आपने इस चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो जाए दोस्तों हम डेली एक वीडियो डालते है फेंटे सलाक रुपे से हमारे पास कोटिया शुरू हो जाती है मुँचलेंगे फर्स्ट बेड्रूम में आप देख सकते है पिंक और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन दिया है दोस्तों और साथ में माचिंग वाल पेपर है यह देखिए वाश्रूम वाल टू वाल टाइल्स यहाँ पर लगी हुई है दोस्तों लाइट अंडा का कॉंसेप्ट है यह आप देख सकते हैं यहाँ पर भी वाल टू वाल कैबिनेट्स बनी हुई है कबज LED पैनल बड़ी से बड़ी LED आ जाती है दोस्तों आप देख रहे हैं इस टाइम यहाँ पर कोई light on नहीं की है सारा दिन घर पर light रहती है प्रॉपर सर लाइट आती है दोस्तों अब हम चलते हैं second bedroom की तरफ यहाँ आगे आपका second bedroom दोस्तों यहाँ भी आप देख सकते हैं pink and white का combination है wallpaper आप देख सकते हैं दोनों का contrast बनाया है combination में लगाया है दोस्तों बहुत ही शांदर लुक दे रहा है यह वाश्रूम आप देख सकते हैं यहाँ पर भी सेम light and dark का concept है काफी spacious वाश्रूम है दोस्तों यह सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर भी cupboard आगी काफी spacious है 6-6 feet का bed लगाके भी काफी space बचती है यह देखिए उपर जो cupboard है LED पैनल है बड़ी से बड़ी LED आपकी यहाँ पर लग जाती है दोस्तों अब हम पीछे courtyard में चलते हैं तो आप देख सकते हैं courtyard जो है यह भी काफी spacious बना हुआ है यह आपका wash area आ गया यह रेखिए proper sunlight आती है दोस्तों पूरे घर में चाहिए वो आगे का कमरा है चाहिए वो पीछे का कमरा है दोस्तों हमने कोई lights नहीं on करी है हमारी कोशिश होती है आपके लिए रोज नहीं नहीं वीडियो लेके आए live वीडियो बनाते हैं edit नहीं करते हैं दोस्तों यह आपकी kitchen आगी दोस्तों आपका first bedroom आगया यह आपका second bedroom आगया दोस्तों attached washroom आगया पीछे courtyard आगया यह आपका drawing room आगया दोस्तों यह आप देख सकते हैं double molding stairs है जो first floor पे जाती है बाकी की जानकारी के लिए आप मुझे call कर सकते हैं मेरा number है 8553-770-770 नीचे screen पे भी मेरे दोनों numbers दिये हुए हैं यह डिकी toughen glass लगा हुआ है यह नीचे का look है दोस्तों false ceiling same design जैसा नीचे देखा था हमने वैसा ही उपर भी बना हुआ है दोस्तों आजकल काफी trend में है यह design यहाँ पे आपकी scenery लग जाती है या कोई आप show piece रख सकते हैं यह आगया आपका drawing room दोस्तों यह देखिए यह आपका third bedroom आ गया first floor पे false ceiling completed है दोस्तों attach washroom है इसके साथ आप देख सकते हैं light and dark का combination है जैसा मैंने आपको नीचे दिखाया था kitchen same pink and white का color है मेरून वाइटिश में साथ में MDF की जाली का partition दिया हुआ है दोस्तों जैसे पहले दिया हुआ था वैसे same दिया हुआ है काफी spacious kitchen है दोस्तों यह आगया आपका fourth bedroom wall ceiling completed है pink color के साथ pink color का ही wallpaper दिया है dark and light का combination बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों यह देखिए spacious washroom है यहां पर भी wall to wall tiles लगी हुई है fittings दी हुई है territory fittings अभी लगनी है जब hand over करेंगे कोटी तब लगा के देंगे दोस्तों 90 लाक रुपे इसकी asking price है बाकी मौक्य पर negotiable है कि आप देख सकते हैं यहां पहल मीरास बनी हुई है अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे like ज़रूर करें दोस्तों ताकि हमें और खुशी हो कि आपको हमारी बनाई हुई वीडियो पसंद आती है और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजिए क्योंकि वीडियो में आपको बहुत सारी options मिलेंगी दोस्तों यह पीछे का courtyard आ गया आप देख सकते हैं एक bedroom यहां भी बना सकते हैं यह stairs जा रही है उपर क्योंकि जब तक आप subscribe नहीं करेंगे तब तक आप तक हमारी कोई भी live अपडेट नहीं पहुंचेगी दोस्तों हमारे पास 35,00,00 से कोठियां शुरू हो जाती है sector 125 में Aero City में भी available है कोठिज हमारे पास Atropolis जो नया आ रहा है Aero City का extension 2 Mabella Grand Medallion La Prisma Noble Kalista और बहुत सारी options हैं दोस्तों हमारे पास Aero City मोहाली में जेरकपूर पट्यारा रोड पर PR7 रोड पर बाकी की जानकारी के लिए आप मुझे call करें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों